तकरीवन मनाली की तरफ से 25 गाडियां को निकाल दिया गया है और तकरीवन साथ हजार के करीब और गाड़ियां वहां फसी वी है ओवर टूरिजम था और कसोल वाले एरिये से भी हमने तकरीमन काफी लोगों को निकाल लिया है और जो तिर्थन वाला एरिया है उसको भी हम वहां से भी काफी टूरिस्टों को निकालने की कोशिश कर रहे हैं सब्सक्राइब करने में सब्सक्राइब करने में समय लगता है लेकिन प्रेटक निकल जाए उसके बाद हमारा ध्यान बिजली और पाने की सुभिदा अपलवत करवाना है बिजली के अधिकारियों का मैं धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने काफी रात महनत की है बाहर से हम एक्स्टा स्टाफ एक्स्टा लेवर ला रहे हैं बिजली के अमडी यहां बैठे हैं हमारे डिप्टीची मिनिस्टर को यहां पाने के लिए बलाया है पीटवर्टी मिनिस्टर को भी हमने सब जगा बोला है सुन्दर ठाकुर जी अपने इस कुलू मनाली और हमारे भुमनेश और गौड जी सब स्थिती पर जाजा रखे हुए हैं खुशी इस बात कि हम पचास प्रतिशत प्रेटकों को निकालने में सफल रहे हैं और शाम आठ बजे तक हम असी प्रतिशत प्रेटकों को निकालने में सफल होंगे और बिजली के अधिकारियों को निर्देश दे दी हैं सड़क के अधिकारियों का निपदेश दे दिये लेकिन इन सब चीज़ों को करने के लिए बहुत समय लगेगा बहुत नुक्सान हुआ है चार हजार क्रोड से ज्यादा का नुक्सान का अनुमान अभी तक है और यह तो कम अनुमान है लेकिन आगे बढ़ सकता है कल चार लोगों को बेज़िया होम गार्ड के सिटलाइड फोन से बेज़ दिया वह चालिस दुकाने और टीस घर भेगे हैं उनको पूरी रात के को तौर पर एक एक लाक रपया बेज़िया क kalian का समगरी वह बेज़ दिया और और वहां सैट्लाइट फॉंड से कुनेक्ट हो गया और मैं व्यक्ति का तोर से सैंज के लोगों से भी मिलकर आया हूं अभी मैं अभी मैं जा रहा हूं चंदरताल में क्यों सबसे बड़ा हमें इस लड़क खुलानी है और हमारे दो मंत्री चंदरताल पहुंचेंगे आज जि चंदर्देश दिये हैं पूरे हमाचर परदेश में हेल्थ मिनिस्टर को जो हल्थ से समंद्धित सभी दिया है रोई ठाकुर जी